सब्सक्राइब करें खबर प्लस 18 को और प्रैस करें इस बैल को थी खबरों के लिए बने रहें किसी को मालूम नहीं है तो असमंजस किसी बनी हुई है तो यह सरकार को मुझे लगता अपने कारव कारिशाली को सोधारना चाहिए जनताने बहुमत देकर राज करने का आपको निर्देश दिया है और अभी सरकार को सब 6 मैंने हुए हैं लेकिन हर छेत्र में आप ग्रामी शे जिनकी शासनिक स्विक्रिती और आर्थिक स्विक्रिती निगल चुकी है उन कामों को भी पूरा नहीं कर पा रहे हैं तो निर्मान काम विकास काम फुर ठप पड़े हैं अब आचार सहींता का बहना लेकर हम कब तक काम रोके रखेंगे तो हर छेत में बिजली पानी की जो क कि क्या देखते हैं शिक्षा मंतरी जी उर्टी जो जो मानने मंतरी प्रदेश के हैं उनको मुझा अपना ध्यान अपने डिहान अपने डिपार्टमेंट पर अपने कामों पर और जनता की सेवा पर लगाना चाहिए और 24 घंटे सिरफ बयान देना और विरोधियों पर परशासन को सरकार को एक गहन, निश्पक्ष और एक ऐसी जांज करानी चाहिए जिससे पूरा अथात्य सामने आए मैंने परीजनों से मुलाकात करी है और हम चाहेंगे कि सरकार इनके पूरे परिवार को जो मापदंड हैं उसका निशार पूरी मदद, सायता, सवयोग करें तीन चोड़े बच्चे हैं, उनकी पढ़ाई, उनकी जो विद्वा है, उनकी लिए धन्राशी को संजादन प्रयाप मात्रा में पहुंच सकें और हर संबब सवयोग हम लोग भी करेंगे लेकिन मुझे लगता है कि इस प्रकार का अगर हाथसा हुआ है, अलग प्रक्रा में, लेकिन अगर कहीं और कुछ अंदेशा जो परिवार को है, उसका भी खुलासा होना चाहिए, लेकिन जाज के बाद होना चाहिए, तुरंट प्रभाव से अब तक एक विक्ति को डिटें और लोगों को न्याए मिले, हमारी पुरी समेधना, पुरी परिवार के साथ हैं, और उम्मीद करता हूँ किस प्रकार का प्रकंट कभी दुवारा ना हो, जिले प्रदेश के लिए, जिले प्रदेश के लिए, तो जिले में भी इससे पहले कहीं मामले सामने आचुके, अगर सरकार परशासन सक्ती से नहीं निम्टेगी, तो और लोगों के अंदर साहस बढ़ेगा इस प्रकार के काम करने के लिए, और अगर ऐसे घटनाओं से लोगों का मनुबर तूटता है, जाल ये नौजवान पुलिस में काम करता था, पुरी पुलिस फोर्स का मनुबर अगर हम लोग सक्ती से नहीं निम्टेंगे, तो मैं तो आगरे करूँगा सरकार से भी, कि सारी बातें छोड़कर, अगर गैर कानोनी इल्लीगल गतिविदी कहीं हो रही है, उस पर तुरंत कारवाई करनी चाहिए, और हम लोग जो विपक्ष में है, हम लोग पुरी मांग रखेंगे सर्दन के बाहर कि इल्लीगल गैर कानोनी कोई भी कारवाई हो, कोई कितना बड़ा प्रभापशाली वेक्ती हो, लेकिन उसके कहने पर कर सरकार आँख भून लेगी और गैर कानोनी कारवाई होती रहेगी, उसको बरदास्त नहीं करेंगे, इन्होंने जो कहा है क तीनों छोटे बच्चे हैं उनके पढ़ाई के लिए, सरकार खर्चा उनका उठाए, शहीद के दरजी के मांग रखी है, उसके विजान सरकार को करनी चाहिए, कैसे उसको दे सकते हैं, रहने के लिए मकान, उनकी जो धर्म पत्नी हैं, आर्थिक मदद और इलाखे में जो ज करना चाहिए, प्लीज सब्सक्राइब खबर प्लस 18 पर लेटेस्ट नीज और अपडेट्स